दोस्तों, इंटेनेट पर काफी सारी वीडियोज आपको देखने को मिलती हैं, जिसमें डिफरेंट एप्स या ट्रिक से आपको प्रॉमिस किया जाता है कि आप अपने फोन की बैटरी को 200% तक चार्ज कर सकते हैं, लेकिन क्या कभी आपने सोचा कि क्या सच में ऐसा किया जा स या फिर ये बस वीडियोज बढ़ाने के लिए ऐसे वीडियोज डाल देते हैं, क्या आपने कभी सोचा है कि फोन की बैटरी को 100% कैपसिटी से जादा चार्ज कर सकते हैं, क्या है दोस्तों कि हम इंडियन्स किसी भी चीज़ को उसकी कैपसिटी से जादा ही यूज करने का जुगार निकालते रहते हैं, तो क्या ऐसा ही आप अपने फोन की बैटरी के साथ भी कर सकते हैं, चलिए हम बता दें आपको, नॉर्मली सारे स्मार्टफोन में लीथियूम आयन बैटरी होती है, जिसमें हम छोटी सी जगह में काफी सारा पावर स्टोर करके रख सकते हैं, जिसको हम MAh में में मिजर करते हैं, जिसका मतलब होता है कि बैटरी में कितना इलेक्रिकल चार्ज होल्ड करने की श्रमता है, आपकी बैटरी बे जितने ज़ादा MAH होंगे आपको उतना ही ज़ादा बैक अप मिलता है, ये तो सीरी सी बात है, आपने भी देखा होगा कि जि स्मार्टफोन में 3,000 mAh से 4,000 mAh तक की बैटरी देखने को मिलती है, कुछ में जादा भी हो सकती है, जैसे 5,000 या 7,000 तक भी है जिनको हम चार्ज करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट चार्जर का यूज करते हैं जो अलग-अलग watts capacity के साथ में आते हैं, watt मतलब कि socket से आपकी बैटरी में कितना पावर जाएगा, जो कि बैटरी की capacity पर डिफरेंट करता है, जादा capacity की बैटरी को fast चार्ज करने के लिए चार्जर भी तो जादा watt का होना चाहिए, और हमारे सभी phones के साथ उसके supported capacity वाले चार्जर ही आते हैं लेट सपोज, अगर आपके पास 4000 mH की बैटरी वाला फोन है तो आप उसको 10 watt के चार्जर के साथ चार्ज करते हैं तो 2 घंटे में बैटरी को 100% चार्ज करतेगा, लेकिन उसके बाद क्या? क्योंकि आजकल सभी phones फुल चार्ज होने पर automatic charging बंद कर देते हैं तो भले ही आप उसको राद भर चार्जिंग के लिए लगा रहने दें और सो जाए मस्त, गहरी नीद में तो भी वो 100% से उपर तो जाने वाला नहीं है बिल्कुल भी नहीं और अगर रात में आपकी बैटरी रखे रखे 99% पर आती है तो वो फिर से चार्ज होने लगता है और रात भर में 99 से 100% के बीज में जूलता रहता है ऐसे में अगर साल भर भी आपकी बैटरी चल जाए तो आप मान के चलिए बहुत लगी है तो क्या हो अगर हम जादा वार्ट का चार्जर यूज़ करके हम बैटरी को उसकी कैपेसिटी से जादा चार्ज कर सकते हैं और इसका जवाब है बिलकुल भी नहीं हाइर वार्ट का चार्जर यूज़ करने से आपके phone के battery charging capacity पर कोई effect नहीं पड़ेगा वो उतना ही charge intake करेगा जितनी उसकी capacity है बलकि आपके phone में जाएगा ही नहीं कुछ cases में charging speed पर effect पढ़ सकता है और वो भी तब जब battery उसके लिए capable हो इसके अलाबा आपके battery 4000 mAh से जादा तो बिलकुल charge नहीं हो सकती है भाई उसमे capacity इतनी है बलकि कभी-कभी ऐसा करने पर short circuit या phone heat up जैसे problems face करने पड़ सकते हैं तो इस तरह से आप battery को 200% तक तो बिलकुल भी charge नहीं कर सकते हैं ये clear हो गया क्योंकि उसकी जितनी capacity है वो उतना ही charge होगा डबल नहीं हो जाएगा ये कोई कपड़ी रखने वाला bag नहीं के ठूस-ठूस के भर दिया ये electronic device है भाई जितना उसमें होगा उतना ही जाएगा तो ये काम किसी application के थूप बिलकुल नहीं कर सकते हैं दोस्तों याद रहे कि कोई भी application आपके hardware में changes नहीं कर सकती है जादा से जादा जितनी भी battery optimization apps हैं वो आपकी battery को जल्दी drain होने से रोक सकती है या power consuming features और operations और different settings को control कर सकते हैं उसको slow कर सकते हैं इससे जादा उनकी कोई हैसियत नहीं है कुछ नहीं कर सकते हैं वो जिससे आपको मिल सकती है थोड़ी बहुत जादा battery life तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही आपको वीडियो कैसा लगा हमें नीचे comment करके जरूर बताएं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें अपने दोस्तों के साथ में share करें और जो लोग नए हैं वो ऐसे ही और भी मज़िदार वीडियो के लिए चैनल को subscribe करें और bell notifications को on कर दें तो मिलते हैं आपसे next वीडियो में तब तक के लिए good bye